जनता का जनदेश था महागडवन्धन के नाम पे समाजी किदाय के नाम पे धन निपेश्टा के नाम पे लालु जी के नाम पे लेकिन जनता ने जिसमन अकारा नितीजी उन्हीं को छोड़ दर्वाजे से सथा में लाने का काम किया आप लोगों ने लालु जी को बहुत कुछ दिया लालु जी ने आप लोगों को बहुत कुछ दिया हम बस इतना ही चाहते हैं कि आपका प्यार आशिद्वाद अपने भाई वेटा पर बना रहे ताकि सूथ समेट आपको वो लोटा से कर और देश की राजनिती की जो गती है उसको धार में कैसे लाने का काम करें इसको तेश कैसे करने का ना काम कैसे करें और देश की दशा और दिशा बदलने में आप लोगों की योगदान होनी चाहिए। उसलिए जो समेलन जो गुलाया गया, कई लोग जो हैं, आप लोग देखते होंगे कि हमारे पार्टी को बदनाम करने की कोशिश की देए। लोगों ने बोला कि भाई यह माई की पाटी है, माई, एन वाई माई, आज तक ना लालु जी ने बोला, ना हमने बोला, ना और किसी ने बोला, यह विरोधियों की चाहर रहें, कि लालु जी का जिन वहां से निकल जाए, उसलिए यह पूरी तरिके से दुश्प्रचार करने वेगा काम किया, यह माई की पाटी नहीं, हम माई को नहीं, हम ये Tech다들 यी ये विरास्टी जन्तादन, लालु जी की पाटी, ये गरीब, गुर्बाओं, वशितों, शोशितों की पाटी है, इसे सभी जाट के लोग, सभी धर्व के लोग, बलोग की लोग है इसे, और जिन लोगों के साथ अन्याय हुआ है यह उनके साथ रहे करके यह पार्टी संगर्ज करने का काम करती है यह सिर्फ माई की पार्टी नहीं यह सभी लोगों की पार्टी है उसलिए आप लोगों की आतांच्छाओं को हम जानते हैं और यह जानते हुए हमने पहले भी बोला और आग समान दिलाने का अधिकाद मेरा होगा हुआ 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 है कि देश भर में आप लोग देखते होंगे महाल जो बनता जा रहा है कि आरक्षन को धीरे-धीरे-धीरे-धीरे समाप्त कर दिया जा रहा है अगर आप लोगों का अशिवाद होगा अगर हमारी सरकार बनती है तो तमिल्नादू के तर्च पे 69 परशन जो आरक्षन का वह वादा तो हम लोगा करने का है अगर तो हमें तर्च परशन की आरक्षन का जब बात आता है जब गरीब को उसका अधिकार दिनाने की बात आती है हम लोग आगे आते हैं तो नोग लगते हैं कि यह लोग से कुर्शी के लिए गरीबों का नाम भूंआने का काम करते हैं काम नहीं करते हैं हम आपको इतना बता दें अगर हम लोगों में सप्ता का लालच होता है तो लालू जी भी अपने विचार और सिधान से समझोता कर लेते हैं भाजपा से मिल जाते हैं आज के जिश्वी बिहार का मुखमत्री बढ़ा है आज साजिशों का अमदार लगा है सब विरोधी लगे हुए हैं कि लालू जी को फसाओ लालू जी को बदनाम करो इनके परिवार के लिवों पर केश मुखमा करो बदनाम करो आप बताइए अगर हमको अपने चाचा जैसा लालच होता और डर होता तो हम तो बहुच्पा से मि हो जाते हैं लेकिन इसमें मारा कौन जाता तब गरीब के आवाज को कौन बुलंद करता आपके अधिकारों के लिए कौन लड़ाई लड़ता है लोग बोलते हैं और हमको आज तक इत्यास उठागर के देख लीजे लालू भी ने आज तक मनुवादियों से संप्रदाइब शक्ति उसे संझोता नहीं किया है और आगे उनका बेटा भी नहीं करने का कांसर. यह मुख मंत्री परधान मंत्री बनने की लड़ाई ने हमको मुख मंतरी बनने का शौक नहीं हमको आपका भाई बेटा करके आपके अधिकार को दिलाना है और जब सत्य के रास्ते पे चलिएगा कटिनाई भरा काटेदार भरा रस्ता होता है तरह तरह का लोग आएगा रुकावट बनने का प्रयाज करेगा लेकिन जब हम लोग जनता जो है मालिक है मालिकों के बीच जाते हैं जो भुलंदी जो शक्ति आप लोग जो देने का काम करते हैं हमको तो कुछ नजर दियाता सिर्फ मचली का आप बिज़र आता है और इधर घर कुछ नजर दिया और जो हमने देखा और आप लोगों के बीच रहे करके जो दुख और दर्द को जानने का काम किया है लोग कहते राज हमें आपनी पडिवार की चिंता नरे बश्क्टी हमें अपनी देश विहार और घरीबों की चिंता और आप लोग सब लोग हम लोगों के मालिक हैं हमारे पिता जब जेल दारे थे तो बेटा निराश मत हुई है जब भी निराश होगे तो मालिकों के बीच ले देना तो हम तो अपने मालिकों के बीच आए हैं टृष कि जंता की ढालत में जंता कि अधालत में ना तो कारीक होता है या ना तो सुनवाई हो कि ही सीधा होता हुब वह फैसला ही कि याज लडाय को आपके अधिकार को कौन दिला सकता है भी आब बहुत लोगों ने बोला कि नब्ब्र से पहले तो कोई बात की नहीं करता था ती पिछगा इट शग्यव दाबु तो कहते थे पहरी पीडी जो है घोली खायगी दूसरी पीडी जो है जेल जाएगि सिरी पीडी पीडी जो है वह राज करने का ठाकेदे की करकुरी ठाकुर जी ने लड़ाई लड़ी जो हमारे पिता जिनको नेता मांते थे कर्कुरी खापुर जी उनको कितनी भद्दी भद्दिया गाली दी गए आज वही गाली देने वाले लोग कर्कुरी जैनती मनाकर के मल्यापन कराने का था करते हैं कि नहीं करते हैं उसलिए लोग जब हम लोग बात करें संधुधान बचाने की आरक्षन बचाने की और जिसकी जितनी आबादिये उसी हिसाब से लोगों को आरक्षण मिले तो लोग बोलते हैं कि स्वर्ण लोगों को आरक्षण मिलना चाहिए क्यों कि स्वर्ण गरीब है स्वर्ण हम जानते हैं कि कुछ स्वर्णों में भी गरीब लोग हैं लेकिन एक बात जानने की जरूरत है कि जो सन्विधान में जो बाबा सहाब अंबेद कर दे जो आरक्षण की व्यवस्था जो की है कि वो जो सदियों सदियों से जो वर्ण वर्वस्था जो कायम थी जो भेग भाव छुआ छूट का जो आतंग मचा हुआ था गयर बराबरे का जो बात चल रहे थी उसको मिटाने के लिए आरक्षण का प्रवधान किया गया है और आरक्षण आर्थिक इस्तिती सुधार्च कि इसका मेकेनीजम महीं रहें इसका मेकेनीजम नहीं है लुप स्वगरी को इस वाले लोग़оды हैं अगनृभ पांक एघटे हुए हैं कौन लोग urban कि बैठा हुआ तो तो और है त्सका पालालोग गरीब है इस Minh में उस में उसमें तो पुरा देश का जिनकांना हुई उसका आप अपड़ा निकाली अगर कोई स्वांद में अगर कोई गरीब है तो उसको अलग से बजट में प्राधान करके उसको सहता आर्थिक रूप्षे करने का काम कीजिए लेकिन आरक्षां की जहां तक बात आती है तो यह लोग जो है गुमराह करने का काम करता है और स्वांन मालिजें अगर केंद्र सकार मोधी भाजपा की लोग अगर गरीबों का जन गन्हार रोतर के रखे उए हैं तो सबसे बड़ा सुन्ट गरीबों का दुश्मन कौन है कौन है यह तो बताना पढ़े लिए उननों हो उन्हों और मरांघी को मानने वाला नहीं लोग घुम्राइब बताईए दंगा फसाद से कुछ लेना देना है दंगा फसाद होता है तो गरीब मारा जाता है नौजवान मारा जाता है यही मारा जाता है और कोई मारा तो नहीं जाता और मान दिजीए जहां शांती नहीं रहेगी जहां अमन चैन नहीं रहेगा अज मुली चीजों पर हम लोग बात ना करके आपस में भाई भाई लड़ते रहें तो देश का वितास कैसे हो आज खिसान पर चर्चा नहीं हो रही है आज मौझवानों को रोजगार दिलाने पर चर्चा नहीं हो रही है चर्चा होती है तो इस पर पाकिस्तान अ कश्मीर तो किस तरीके से देखिए आप सब लोग ध्यान से सुनिये जानिये गंभीर मसला आप लोगों का ध्यान जो है दंगा फसाद में लगा देगा चुपके से जो है आरेक्षन समाप्त कर देगा कराने में जिनका योगदान रहा तो बड़े चलाकी से चतुराई से हुआ यह तो धीरे धीरे जो है आरेसेस जो संगठन है उसके अजंडा कोई लोग लागूं करना चाहता है और निती जी हमारे चाचा जी कहां खेल रहे हैं उनको इस सब्सक्राइब मतलब नहीं है उनको कुछ लेगा देना नहीं हमारे चाचा को केवल मतलब कुर्शी से है कुर्शी पर बने रहे हैं बस मुख मंत्री कैसे बने रहे हैं ऐसा कोई सागा ने जिसको हमारे चाचा ने कि वह किसी के नहीं है उसलिए बड़े चाहला की से तड़ा तड़ा का बात चलेगा आएगा अभी तो देखी रहे हैं चुनाव कि जैसे जैसे करीब आएगा फिर मंदिर अरे घरीब को अधिकार दिलाने की बात करो रहा हो किसान खुद-खुशी कर रहा है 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 आप खिसान लो उय उघ्ज हाँ है लेकिन फूंजी पट्रियों को कुछ की घरानूंगों हेदारओं कर माफिया करने का काम करते प्राभि की आघर इसके लिए हम सवाम मुफाएं नौजांव के लिए वो पें भोलते ही रोजगाती जी तो नौजोंग पें सब पकवरा बोसमान कर तोल सकुक्ण करते हैं घर भालबचया को के सोओं गारा। लेकिन पकोड़ा बेचने के लिए भी तो फेला चाहिए सामगरी चाहिए जगा चाहिए तो मोदी जी तो 15-15 लाग का वादा की थे एक दो लाग उप्यापोनी कडा ले लोग पकोरेगा दुकान फोल लेगा कि अकिन हर साल जब दो करम लोग जब पकोड़ा नजों होलेंगे हर साल वर तुर महार चाहिए का निकान apparent बिके उनकिल नीए तो बालबच्चे का पेट नहीं बढ़ेगा तो किसको लू बना रहे हैं तो उसलिए बिहार पुरा देश का जलता है कि आप कहां है बिहार को थख लिया बिहार के वोट से यूपी के वोट जाता है विशेश्राज का दर्जा देदो तो ठीक आदिखाते मुटे नहीं दे सकते इंदर अंदर मोदी जी आये थे बोले थे बोली लगाई चाहर कर दू कि 70 का है शुपल से लेकिन प्रस्तचार में कि व कास नहीं होडा यह लेकिन जैंईडेमों काकर देगों अंती दीजिर में ग्री मंतरी सोल में कल इतना बड़ा पटना में हच्छा हुए इतना बड़ा हुआ लोगों रे शुरू-शुरू में दिखाया लेकिन शाम होते होते कुछ और में लगे शाम होते होते लो今天 देखाना थिखाना जो की पढ़ी इंट्रेस्स पाप कोई बाठीना हूं से फ़ीज़स कोडल को लोगों करेंगे आपके घर में खाना कौन किसानों का किता तर्ज मांफ वुआ हैं कि देश कि कैसे रहे हैं कि कैसे हो कि हम इसकी चर्चा करें लेकिन लेकिन लोग जो हैं इसमें इसमें देख सकते हैं हम लोगों का फूरा ध्यान जो है जो काम हम लोगों को मिला हुआ जो जिमेदारी उसमें हमने आपको पहली भी बताया कि मचली का आँख हमने देखा है वही नज़र आ रहा है और उसी काम में हम लगे हुए हैं और जब तक आप लोगों को मांग से महना आप लोगों को अधिकान का दिला दें और यह सरकार में बैठी है निकम्मी सरकार जो जनता का शोशन करने का काम करी इसको जब तक उखार के नहीं पेगे तब तक हम लोग चैन से बैठने वाले हैं इसलिए आप सब लोगों को कौन क्या कर रहा है नहीं कर रहा लेकिन जो बात है आप लोग उस पर ध्यान देने का कांग पीजी इदर अधर दिमाज हम लोगों पर निल दोराना है आप देखें कि बिहार की स्तितिक क्या है आज व्लोग लेवन से लेके हैट्पॉटर टक घू दूस थोड़ी समझे कि आज सिर्फी टेक्स है यह आज सिर्फी टेक्स लगता है स्प्रेशन टेक्स से फिहार में आज सिर्फी टेक्स उसलिए नितीजी तो शराबंदी किये लेकिन आप लोग बताई शराबंध है जालू है ना पूरा पर क्या है कि दो सो रुपिया का पोटेक्स पंदरा सो में भी करा है दो सो रुपिया और पंदरा सो में डिफ्रेंस हो जाता है अंतर हो जाता थेरा सो का तो इस तेरा सो का जो कमाई है उस सीधे आर्शिपी टैक्स में जाता है वसूली में जाता है वसूली रंगदारी होता है आधिकारियों का इसी से तबादला पोस्टिंग होता है और दूसरा नहीं होता है तो जो मापिया लोग दूसरे राज से जो सराब बिजवाने का काम कर रहे हैं उनसे पार्टी में चंदा लेने का काम हो जाए रहा है कि समझें यह बात को यह तो होम डिलिवरी करा दिया बात करता कि शराब बंदियों अब बिच्वाने वाला लोग पकराता उन्हीं के पार्टी का आमा चाचा जो कूछ ट्रेजडी वाला जो लोग था पुरे